हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक खास टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है पैरासाइट का इन्फेक्शन या पेट में कीड़ों का डेवलप होना। जब पेट में कीड़े या पैरासाइट या वॉर्म्स डेवलप होते हैं तब हमारी बॉडी के अंदर कैसे अर्ली साइन एंड सिम्टम्स नजर आते हैं, तो आज उन्हीं के बारे में बात करेंगे। साथ में उन होम्योपैथिक मेडिसिन की भी जानकारी देंगे जो आपकी वॉर्म इन्फेक्शन को ठीक करने में आपकी मदद करती है, उनकी डोजेज और किस पावर में आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, इन्हीं तमाम जानकारियों के साथ मैं हूं डॉक्टर रामदेव लमोरिया, एक होम्योपैथी कंसल्टेंट जो कि अपनी प्रैक्टिस सेवनटीन ईयर से जोधपुर राजस्थान में कर रहा हूँ। दोस्तों, आज के समय की कॉमन सी एक समस्या बन चुकी है वॉर्म का इन्फेक्शन या पैरासाइट का इन्फेक्शन। छोटे बच्चे हों या बड़ों में किसी में भी ये इन्फेक्शन हो सकता है। जब ये इन्फेक्शन लंबे समय तक आपकी बॉडी में चल रहा होता है तब कुछ अर्ली साइन या प्रारंभिक लक्षण हमारी बॉडी पर नजर आते हैं, तो उन्हीं के बारे में बात करते हैं कि पहला जो सिस्टम होता है, इफेक्ट होता है हमारा डाइजेशन सिस्टम, और सबसे खास ऑर्गन है स्टोमक या पेट के अंदर आमाशय जो होता है उसके अंदर हमारे को दिक्कत होने लग जाती है। उस दिक्कत के कारण कई बार उल्टी जैसा मन करना या कई बार उल्टी भी होती है, और ये इन्फेक्शन लंबे समय तक रहता है तो पेट में हल्का हल्का मीठा मीठा सा दर्द बना रहता है, पेट फूला फूला रहता है। बच्चों या बड़ों के अंदर भूख या तो कम लगने लग जाती है या बहुत ज़्यादा तेज़ बार बार भूख लगती है। वो ज़्यादा खाना खाने लग जाते हैं तो उनका वेट ज़्यादा बढ़ने लग जाता है, या कई बार कम खाना खाने की वजह से वो थके हुए से बिल्कुल दुबले पतले नज़र आने लग जाते हैं। उनके अंदर हर समय थकान सी बनी रहती है, सुस्त सुस्त से रहते हैं, मांसपेशियां उनकी दर्द करती रहती है, उनके अंदर वीकनेस महसूस होती है, ऐसी समस्या देखी जाती है। या जो छोटे बच्चे या बड़े होते हैं कई बार रात में नींद के अंदर दांतों को पीस रहते हैं या उनके मुंह से लार गिरने लग जाती है, ऐसी समस्या कीड़ों के इन्फेक्शन या पैरासाइट के इन्फेक्शन में देखी जाती है। कुछ लोगों के अंदर या बच्चों के अंदर कॉमनली देखा जाता है कि एनल इचिंग की प्रॉब्लम होती है, गुदा द्वार के अंदर उनको बार बार खुजली आती है, उसकी वजह से वो रात को सो नहीं पाते हैं, चिड़चिड़े हो जाते हैं, उनकी पूरी रात की नींद डिस्टर्ब होने लग जाती है। बड़ों के अंदर भी ये समस्या देखी जाती है, उसके कारण उनका जो डेली रूटीन होता है वो इफेक्ट होता है, उनकी नींद इफेक्ट होने लग जाती है। जिनके अंदर अगर खुजली आती है तो उनका कंसंट्रेशन होता है वो वर्क के प्रति खत्म होने लग जाता है या कम होने लग जाता है, तो उसकी वजह से वो परेशान रहने लग जाते हैं, बेचैन रहने लग जाते हैं, एंग्जाइटी के शिकार होने लग जाते हैं। उसकी वजह से उनको थकान है, सुस्ती, ये भी परेशान करने लग जाती है। और साथ साथ के अंदर दिक्कत क्या होती है कि कई बार ये समस्या कंटिन्यू बनी रहती है बच्चों में, बड़ों के अंदर, तो एनीमिया के शिकार हो जाते हैं, खून की कमी होने लग जाती है, जो हमारी बॉडी के अंदर अलग अलग सिम्टम्स के रूप में दिखने लग जाती है। और ख़ास सिम्टम्स नज़र आते हैं कई बार स्किन के ऊपर, उनकी स्किन एलर्जिक होने लग जाती है, छोटी सी चीज़ के अंदर खुजली करते हैं, एक ऐसा लगता है कि दाफड़ जो अपनी पित्ती के अंदर होता है या अर्टिकेरिया के अंदर होता है, ऐसे नज़र आने लग जाते हैं। या बार बार खुजली होने के कारण छोटे छोटे वाइट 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 से पैचेज भी बनने लग जाते हैं, और इस खुजली के कारण वो बहुत ज़्यादा इरिटेशन महसूस करने लग जाते हैं। इसी के साथ में कई बार देखा जाता है कि काफ़ी लोगों के अंदर सरदर्द की समस्या होने लग जाती है। सरदर्द के साथ में कई ज़्यादा तेज़ इन्फेक्शन होने के कारण बच्चों के अंदर बुखार भी आ जाता है, और ये बच्चे जो होते हैं बार बार वॉर्म इन्फेक्शन के कारण बार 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 बीमार पड़ने लग जाते हैं। बार बार उनको खांसी, जुकाम होना या पेट की समस्या होना, अलग अलग तरीके की समस्या होने लग जाती है, यानी उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता ओवरऑल में कम हो जाती है। तो ये बड़े में भी हो सकता है, बच्चों में भी हो सकता है, किसी में भी ये समस्या देखने को मिल सकती है। अगर ये इन्फेक्शन आपको बार बार दवाइयाँ लेने के बावजूद भी ठीक नहीं हो रहा है तो आप कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन की हेल्प ले सकते हैं जो आपकी इस वॉर्म इन्फेक्शन को परमानेंटली ठीक करने में मदद करती हैं। तो चलिए उन मेडिसिन के बारे में बात करते हैं, कौन कौन सी टॉप लीडिंग मेडिसिन हैं। तो सबसे पहली मेडिसिन है मेरे प्रैक्टिकल अनुभव के तहत कि हर तरीके के वॉर्म इन्फेक्शन में यूज की जा सकती है, वो है अम्बेलिया राइब्स। इसकी मदर टिंचर फॉर्म को 15 से 20 बूंद एडल्ट डोज के रूप में आधा कप पानी में सुबह, दोपहर, शाम दिन में तीन बार ले सकते हैं। और इस मेडिसिन को कम से कम आप 15 से 20 दिन लगातार लें और इसके 15 दिन गैप से वापस आप रिपीट कर सकते हैं, यानी कि दो या तीन बार, चार बार, जब तक आपका इन्फेक्शन खत्म नहीं होता इसको रिपीटेड डोज में लेते रहें और 15 दिन का बीच में गैप देके आप 15 दिन वापस रिपीट करें। नेक्स्ट जो टॉप लीडिंग मेडिसिन में आती है दोस्तों, क्यूप्रम ऑक्सीडेटम नाइग्रम। ये खास तौर से उन केसेज के अंदर अच्छा वर्क करती है जहां पर थ्रेड वॉर्म या हुक वॉर्म हो, उनके केस के अंदर बहुत अच्छा रोल करती है क्यूप्रम ऑक्सीडेटम। इसकी थ्री एक्स पावर को दो दो टेबलेट सुबह, दोपहर, शाम दिन में तीन बार आप ले सकते हैं। बच्चों के अंदर एक एक टेबलेट सुबह, दोपहर, शाम दिन में तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं। एक मेडिसिन और मैं आपको जानकारी देना चाहूँ वो दोस्तों सेंटोनिनम। सेंटोनिनम उन खास सिम्टम्स के बेस पे दी जा सकती है जिन लोगों के बहुत ज़्यादा बार बार वोम्स का इन्फेक्शन रहता है और इनकी एक एक टेबलेट को दिन में तीन बार आप यूज़ कर सकते हैं या बड़े एडल्ट डोज के अंदर दो दो गोली दिन में तीन बार आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बावजूद भी कई बार वोम्स का इन्फेक्शन ठीक नहीं हो पाता है तो आप इंटर करंट मेडिसिन के रूप में सल्फर वन एम का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी दो से तीन बूंद जीभ के ऊपर वीकली आप यूज़ कर सकते हैं। इसको बार बार यूज़ करने से आपके वॉर्म के पुराने से पुराने इन्फेक्शन में आपको रिलीफ मिल सकती है। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। इन्हीं तमाम जानकारियों और नई वीडियोज़ के साथ मिलते हैं। धन्यवाद दोस्तों।